माँ बाप का तो हमारा तो प्रयास होता है माँ बाप का कि चलो हमारा बच्चा पढ़े, लेकिन माँ बाप खर्चा कर सकते हैं, गाइडेंस दे सकते हैं, बाकी मेहनत तो लड़के को, बच्चों को करनी पड़ती है।
हाँ। सही।
पर मुझे खुशी से, खुशी के साथ कह रहा हूँ, गर्व है कि हमारे लड़के ने काफ़ी मेहनत की और मेहनत का फल नतीजा उसको आज मिल चुका है।
हाँ। सही बात है मतलब सेना में जाने की इच्छा बचपन से थी आज़ाद की?
बचपन से, आज से नहीं है।
बचपन हाँ।
उसकी रेस देखो, कहीं भी देखो आप देख लेना उसकी वीडियो, जंगलों में है।
हाँ। हाँ। अच्छा।
सुबह सुबह जाता था, बगेरे का डर होता है, वहाँ जाता था, अपने जो भी उसने जंप करना है, भागना है, बहुत तेज धाव था वो लड़का।
नमस्कार, मैं मिलाप चौहान, स्वागत है आपका गढ़वाल तक न्यूज़ चैनल में। तो दोस्तों आज मैं मौजूद हूँ टिहरी जनपद के प्रतापनगर ब्लॉक के ग्राम सभा गोदरी गांव में, और गोदरी गांव में श्री पप्पू सिंह चौहान जी जो कि भूतपूर्व प्रधान है ग्राम सभा गोदरी के, उनके घर में मैं मौजूद हूँ। और आज बहुत ही खुशी का पल है समस्त क्षेत्रवासियों के लिए। इनका जो छोटा वाला लड़का है आज़ाद चौहान, भारतीय सेना में भर्ती हुआ है और समस्त क्षेत्रवासियों के लिए बहुत ही गर्व का पल है ये। हाँ जी नमस्कार जी, पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई हो।
बधाई हो आपको भी।
हाँ जी।
और गढ़वाल चैनल आपका जो है उसको हार्दिक शुभकामनाएं। हमारा जो लड़का आज़ाद सिंह है वो अभी अभी उसका रिजल्ट मतलब ये लगा लो कल दो बजे के लगभग उसका रिजल्ट आया है।
हम्म, जी।
काफ़ी मेहनत की, एक साल तक वो मेरे साथ ही रहा नीचे ऋषिकेश में, रात दिन मेहनत करता था और अपनी पढ़ाई पर उसका सबसे ज़्यादा फोकस था। और बिना कोचिंग के, बिना कोचिंग के उसने घर में पढ़ाई की, ऑनलाइन पढ़ाई की, जो भी उसने अपना मटेरियल बाहर से लिया सब लिया, पढ़ता था वो अपने यहाँ।
अच्छा, बिना कोचिंग के,
सुबह चार बजे उसका उठना था, चार बजे वो रेस में चले जाता था, कम से कम पाँच किलोमीटर डेली भागा करता था और शाम को चौबीस सौ मीटर डेली रेस लगाता था। ये कॉलेज का ग्राउंड था।
हाँ जी। तो कितनी भर्ती, मतलब इससे पहले कितनी भर्ती मारी थी आपके लड़के?
उसने तीसरी भर्ती है उसकी।
अच्छा।
फर्स्ट एक बार वो शुरू में भर्ती हुई थी, ओपन भर्ती हुई थी लाइन डाउन में, कोटद्वार में, वहाँ भी उसने एक्सीलेंट लिया था, पर लेकिन वो वहाँ मेडिकल में रह गया था।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ।
उसके बाद दूसरी उसने रुड़की में मारा, रुड़की में मारी थी एक्समैन की, वहाँ भी वो फर्स्ट आया था।
अच्छा। हाँ।
बल्कि उसके दोस्त एक और भी था उनके साथ, मोती नाम का लड़का, ये दोनों आए थे, पर वहाँ से दोनों रह गए थे, रिटर्न रिटर्न में रह गए थे।
हम्म। अच्छा, रह रिटर्न में रह गए थे। अच्छा।
उसके बाद फिर दोबारा वो रिलेक्शन भर्ती थी, उसके पापा army में सेवा सेवार थे।
अच्छा। अच्छा। हाँ जी, आप ताऊ जी हैं।
हाँ, मैं उनका ताऊ जी हूँ, बालम सिंह था, तो उनका सिकंदराबाद में उनका हेड ऑफिस है।
हाँ जी। जी।
फिर उसने अपने पापा के तरफ से इलेक्शन पे वहाँ उसने अप्लाई किया था। अप्लाई करने के बाद फिर वो वहाँ बीस तारीख के लगभग, वो बीस तारीख के लगभग वहाँ उसकी भर्ती हुई थी। चौ पंद्रह सोलह दिन चली थी वो। उसके बाद आठ सितंबर को उसका पेपर हुआ था, फिर आज कल उसका रिजल्ट आ गया।
अच्छा, बहुत खुशी की बात है ये।
खुशी तो होती है, माँ बाप का तो हमारा तो प्रयास होता है माँ बाप का कि चलो हमारा बच्चा पढ़े, लेकिन माँ बाप खर्चा कर सकते हैं, गाइडेंस दे सकते हैं, बाकी मेहनत तो लड़के को, बच्चों को करनी पड़ती है।
सही बात। हाँ। सही
पर मुझे खुशी से, खुशी के साथ कह रहा हूँ, गर्व है कि हमारे लड़के ने काफ़ी मेहनत की और मेहनत का फल नतीजा उसको आज मिल चुका है।
हाँ। सही बात है मतलब सेना में जाने की इच्छा बचपन से थी आज़ाद की?
बचपन से, आज से नहीं है।
बचपन हाँ।
उसकी रेस देखो, कहीं भी देखो आप देख लेना उसकी वीडियो, जंगलों में है।
हाँ। हाँ। अच्छा।
सुबह सुबह जाता था, बगेरे का डर होता है, वहाँ जाता था, अपने जो भी उसने जंप करना है, भागना है, बहुत तेज धावक था वो लड़का।
अच्छा मतलब काफ़ी अच्छी रनिंग।
रनिंग अच्छी थी, जहाँ भी वो गया अभी तक।
हम्म।
तीसरी बार भी उसने एक्सीलेंट मारी, जो अब के बार कम से कम ये लगा लो चार चालीस में उसने सोलह सौ मीटर पार कर दिया था।
अच्छा एक्सीलेंट मारी। सोलह सौ मीटर।
हाँ,
अच्छा तो अभी तो आज़ाद ऋषिकेश में है।
अभी वो ऋषिकेश में है।
हाँ।
अब इसके बाद कल उसका रिजल्ट आया है।
अच्छा।
अब वो जाएगा यहाँ से तीस सितंबर को, यहाँ से निकलेगा, वहाँ बुला रखा है उनको। उसके बाद जो भी कार्रवाई होती होगी उनकी, वो आके कार्रवाई करेंगे, अपने डॉक्यूमेंट्स सबमिट करेंगे वहाँ।
उन लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे आप जो युवा तैयारी करते हैं कई माँ बाप का सपोर्ट नहीं मिल पाता कई बच्चों को।
माँ बाप का सपोर्ट तो इसमें अनिवार्य है। अगर माँ बाप का सपोर्ट उन्हें कुछ नहीं है, और फिर माँ बाप का सपोर्ट होने के बाद बच्चे को भी ये सोचना चाहिए कि मैं मेहनत करूँगा। इसमें तो ये लगा दो, खून का पानी बनाना पड़ता है। army में निकलना तो बहुत टफ हो गया आज के डेट में।
आज की डेट में।
कंपोटेशन इतना हो गया है कि आज कोई सी लड़के को भी देख लो आप, इतना तेज़ भागता। मैं तो ऋषिकेश में देखता जब हमारा लड़का भागता था तो उससे भी आगे बहुत तेज़ थे। अब उसने कहा कि पापा मैं जब वहाँ गया तो वहाँ मेरे से बहुत लंबे लंबे चौड़े तकड़े तकड़े लड़के थे, इतनी तेज़ रेस थी, पर फिर भी मैंने उनके बीच उनके साथ एक्सीलेंट में आया हूँ मैं यहाँ फर्स्ट आया हूँ मैं वहाँ।
सही धन्यवाद।
धन्यवाद।
देखिए अभी मेरे साथ आज़ाद जी की ताई जी हैं तो कहाँ तुम्हें लगना में
बहुत खुशी।
बहुत खुशी होने लगे।
हाँ।
अच्छा जब रिज़ल्ट आए तब तुम्हें मतलब पता चल कि मेरा लड़का निकले बहुत खुशी वाली।
हाँ हाँ बहुत खुशी है।
अच्छा तो कितना मेहनत करते तुम्हारा लड़का?
बहुत मेहनत करता।
बहुत मेहनत करते।
हाँ।
कितने बजे उठते रेस मारते?
चार बजे हाँ चार बजे।
चार बजे ननते। चार बजे अखल ननते।
यखली हाँ यखली हाँ हाथी हाँ हाथी भी मिलता है।
अच्छा अखल ननते। तो कि अभी हाथी भी मिलते बल जंगल में।
दो बार मिला उसको आती वहाँ
हाँ।
दुई बार हाथी भी मिली उस
हाँ।
रास्ते में।
बाहिर गेट खोल्दै पछना भिटेको तभी गाडी पनि खोल्दा तभी नन्त यखली यखली नन्त हाँ यखली नन्त हाँ यखली नन्त जंगल में खूब बहुत कोशिश रहता हाँ हाँ बहुत खुशी हुई।
अच्छा। एकल ननते। तो यानी घर फंड भी अखली जंगलों में। हाँ। अच्छा बहुत कोशिश रहे। हमें मतलब बहुत खुशी। हम्म सही बात।
माँ तो फिर दुखै भन्नु कि कन मेरो।
हाँ। हाँ। मैंने सही बात। अब आपने अपने लड़के को देश को समर्पित कर दिया।
हाँ।
हाँ। धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो देखिए जी बहुत ही गर्व का पल है जैसे कि दाजी बता रहे हैं आज़ाद ने बहुत ही प्रयास किया और आखिरकार मेहनत रंग लाई। तो इसलिए कहते हैं कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।